हेलो फ्रेंड्स, आज को वर्कशॉप पर हम street light का driver बनाना सीखेंगे फ़ैन के capacitor की मदद से। जब आपका street light का driver ख़राब हो जाता है तो आप दूसरा street light का driver लगाते हो, तो उसके जगह पर आप फ़ैन के capacitor की मदद से बहुत ही ईजिली आप driver बना सकते हो और बहुत ही सस्ता में। यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करते हो तो आपको सारा चीज़ पता चल जाएगा कितने वोल्ट का capacitor लगाना है, कितने माइक्रोफैराड का लगाना है और कैसे हमें वोल्टेज चेक करना है। और इस वीडियो में मैं आपको दो तीन ट्रिक बताऊंगा, उसकी मदद से आप यदि driver बनाते हो तो आपका लाइट कभी भी ख़राब मत होगा। चलिए फ्रेंड्स, हम स्टेप बाय स्टेप हम इस driver को बनाना सीखते हैं। ये मेरा एलईडी लाइट है जिसका हमें driver बनाना है। मेरे पास दो capacitor है, दोनों capacitor को मैं आपस में चेंज करके दिखाऊंगा किसमें अच्छे अच्छे से लाइट ग्लो करता है। मेरा डीसी capacitor है और ये rectifier है और मैं मल्टीमीटर के द्वारा आपको वोल्टेज करंट सारा चीज़ चेक करके दिखाऊंगा। अभी ये जो है driver है, इस एलईडी लाइट का driver है, प्रॉपर driver है। इसमें सारा चीज़ लिखा हुआ है, इनपुट वोल्ट आउटपुट वोल्ट। तो आपको इनपुट पे कुछ भी ध्यान नहीं देना है, सिर्फ आउटपुट पे ध्यान देना है। तो आउटपुट वोल्टेज जो है 210 वोल्ट से 315 वोल्ट आ रहा है और करंट जो है 0.7 एम्पियर डीसी में आ रहा है। तो ये जो इसके द्वारा जो हम अभी driver बनाएंगे, इससे कम वोल्ट और कम एम्पियर का ही बनाएंगे तो मेरा लाइट जो है लंबे लंबे टाइम तक ग्लो करेगा, वो ख़राब नहीं होगा। मतलब कि इससे हमें थोड़ा सा कम वोल्टेज और एम्पियर वाला driver बनाना चाहिए। इससे यदि आप कम वोल्टेज और एम्पियर बनाते हो तो थोड़ा सा कम लाइट ग्लो करेगा, लेकिन लाइफ अच्छा चलेगा। और यदि इससे ज़्यादा बनाते हो तो आपका एलईडी लाइट जो है वो ख़राब हो जाएगा और इसके बराबर बनाते हो तो आपका प्रॉपर जलेगा। ये मेरा rectifier है। rectifier कैसे बनता है उसका वीडियो आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर देख सकते हो। ये मेरा पॉजिटिव पॉइंट है और ये मेरा निगेटिव पॉइंट है। इसमें हम दो, दोनों एसी वोल्ट को सप्लाई देंगे। तो चलिए मैं आपको इसका सर्किट कनेक्शन करके दिखाता हूँ। तो जहाँ पर हमें एसी का सप्लाई देना है वहाँ पर किसी एक पिन में हम एक, एक capacitor का किसी भी एक वायर को लगा देंगे। ये जो एसी capacitor है जो कि अपने फैन में लगता है 2.5 माइक्रोफैराड का है, और ये जो है इसमें हम 220 वोल्ट का एसी सप्लाई देंगे। इसका एक वायर इसमें लगा देंगे और दूसरा जो वायर है rectifier के दूसरे पिन में लगा देंगे जहाँ पे हमें एसी सप्लाई हम जहाँ पे दे, देना है। चलिए उसके बाद मैं आपको सारा सर्किट दिखाता हूँ और मैं आपको इसका सारा सर्किट डायग्राम भी बना के दिखाऊंगा लास्ट में, आपको टेंशन लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। और इसमें हम डीसी, इसमें जो आउटपुट आएगा ये डीसी सप्लाई यहाँ से आएगा। ऊपर वाला जो पिन है वो पॉजिटिव है, इसमें हम रेड वायर को लगा देते हैं क्योंकि ये पॉजिटिव वायर है, और निगेटिव वायर में एक वायर को जोड़ देते हैं क्योंकि हम यहाँ पर वोल्टेज चेक करेंगे, एम्पियर चेक करके दिखाएंगे, इसलिए हम यहाँ पे एक वायर वाइट वायर को लगा दिए हैं। इसमें सप्लाई दे चुके हैं। जब हम इसका वायर लगाते हैं तो ये लाइट जल रहा है, लेकिन बहुत ही ज़्यादा ब्लिंक कर रहा है क्योंकि इसका आउटपुट में डीसी capacitor नहीं लगा हुआ है। तो चलिए अब हम मल्टीमीटर को ऑन करके मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कितना वोल्ट आ रहा है इसके आउटपुट में। यहाँ पर भी हम डीसी capacitor नहीं लगा रहे हैं, इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा ब्लिंक कर रहा है। 197 वोल्ट आ रहा है यहाँ पे, मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम है इसके, जो कि इसको प्रॉपर चाहिए। अब मैं आपको इसका करंट चेक करके दिखाता हूँ। करंट जब हम चेक करेंगे तो इसे हम हमको सीरीज में लगाना होगा। तो करंट में आप देख सकते हो 0.042 आ रहा है। एम्पियर भी इसका बहुत ही ज़्यादा कम आ रहा है, इसलिए ये लाइट भी कम ही जल रहा है। चलिए अब हम इसके आउटपुट में इसका डीसी capacitor लगाते हैं, इसको प्यूरीफाई करने के लिए, इसके एसी को रिमूव करने के लिए। तो ये 470 माइक्रोफैराड का है और 440 वोल्ट का है।
जहाँ पर हमें एलईडी लाइट लगाना है, एलईडी लाइट का वायर वहीं पे हमें इस capacitor को भी लगाना है और डीसी capacitor है तो पॉजिटिव को पॉजिटिव में और निगेटिव को निगेटिव में लगाना है। इस driver में हम पावर सप्लाई दे चुके हैं। अब हम इसका वायर को लगाते हैं। वायर लगाते ही आप देखना ये जो एलईडी लाइट है वो जलना शुरू हो जाएगा। देख सकते हो आप एलईडी लाइट जल रहा है, लेकिन ये अभी ब्लिंक नहीं कर रहा है क्योंकि इसके आउटपुट में हम डीसी capacitor लगा चुके हैं और ये एसी को रेक्टिफाई कर, सॉरी ये एसी को ये रिमूव कर रहा है। यहाँ पर मैंने एक गलती किया जो कि मुझे नहीं करना चाहिए था, और यदि आप भी इस तरह का गलती करते हो तो आपका एलईडी हमेशा के लिए ख़राब हो जाएगा या फिर उसमें से एक दो एलईडी ख़राब हो जाएगा। चलिए वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको इसको वोल्टेज चेक करता हूँ। 251 वोल्ट दिखा रहा है डीसी में, और इसका जो करंट है, चलिए मैं आपको इसका करंट चेक करके दिखा रहा हूँ। जब इसमें capacitor लगा दिया आउटपुट में तो इसका करंट, सॉरी डीसी वोल्टेज तो बढ़ गया और इसका जो करंट है करंट भी बढ़ गया। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ, zero point zero four four zero आ रहा है, लेकिन बहुत ही कम बढ़ा है, तब भी इसका जो लाइट है वो बहुत ही कम जल रहा है। अब हम इस capacitor को हटा देते हैं, यहाँ पर हम दूसरा capacitor लगाएंगे। ये जो capacitor है फैन का capacitor है, two point five microfarad four forty volt का है, और ये जो मेरा capacitor है टेन माइक्रोफैराड का है, लेकिन फोर फोर्टी वोल्ट का है। वोल्ट तो सेम है, लेकिन इसका जो कैपेसिटी है वो बहुत ही ज़्यादा है, टेन माइक्रोफैराड का है। तो चलिए इस capacitor को हम लगाते हैं, सेम उसी तरह का हम कनेक्शन करेंगे, और इसका मैं जो सारा कनेक्शन है वो मैं आपको लास्ट में इसका सर्किट डायग्राम बना के समझाऊंगा, और इसमें आपको क्या क्या कनेक्शन का ध्यान रखना है, कब क्या करना है, मैं आपको सारा चीज़ बताऊंगा। तो आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। इसका कनेक्शन हो चुका है, इसको हम ठीक से रख देते हैं। तो चलिए अब हम इसमें लाइट जलाते हैं। तो इस अभी हम क्या किए हैं, पहले एलईडी लाइट का सारा वायर कनेक्शन कर दिए, उसके बाद पावर सप्लाई दिए। अभी आप देख सकते हो ये एलईडी लाइट जो है बहुत ही अच्छे से ग्लो कर रहा है, इसका लाइट भी बढ़ गया है। चलिए मैं आपको इसका वोल्टेज और करंट सब कुछ चेक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले इसका हम करंट को चेक करेंगे। तो करंट को चेक करने के लिए सीरीज में लगा देते हैं मल्टीमीटर को। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसका जो करंट है zero point one seven one आ रहा है। इसका करंट बढ़ गया, तभी जीरो पॉइंट जीरो में आ रहा था, अभी जीरो पॉइंट पॉइंट वन में आ रहा है। इसका करंट बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया। अब हम, मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ। तो सबसे पहले इसे हम शॉर्ट कर लेंगे क्योंकि ये capacitor चार्ज है। शॉर्ट करके फिर से इसे हम सारा कनेक्शन कर देंगे, उसके बाद हम बाद में पावर सप्लाई देंगे। तो पावर सप्लाई दिए तो एलईडी लाइट ग्लो कर रहा है, लेकिन इसका वोल्टेज आप चेक कर सकते हो, आप टू फिफ्टी सेवन वोल्टेज आ रहा है। इसका वोल्टेज भी थोड़ा सा बढ़ गया है। अब मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ, और दोनों दोनों capacitor को अब हमें पैरेलल में लगाना है। तो आप देखना इसका वोल्टेज और बढ़ जाएगा। देख सकते हो इसका वोल्टेज भी बढ़ रहा है और इसका लाइट भी बढ़ रहा है। चलिए अब हम इसका सारा चीज़ इसके सर्किट डायग्राम से समझेंगे, और उससे पहले मैं आपको इसका करंट चेक करके दिखाता हूँ इस दोनों capacitor को पैरेलल में लगा के। चलिए अब हम इसका करंट को चेक कर लेते हैं। जब इसका करंट चेक करते हैं तो आप देख सकते हो इसका लाइट भी बढ़ रहा है, जब इसके पैरेलल में लगाते हैं उसका करंट भी बढ़ गया है, यानी कि ये प्रॉपर लाइट अब जल रहा है। चलिए अब हम इसका सर्किट डायग्राम के बारे में जानते हैं। हम यहाँ पर सारा चीज़ लिख चुके हैं, कितना वोल्ट कब आ रहा है, कैसे आ रहा है, मैं आपको सारा चीज़ इसमें समझाऊंगा। तो सबसे पहले इसका driver आप देखिए, फिर से मैं आपको driver दिखा रहा हूँ। इसका जो आउटपुट आउटपुट वोल्ट जो डीसी आ रहा है और करंट आ रहा है वो आपको नोट कर लेना है। तो ये हम यहाँ पर नोट करके रखें। हमें जो driver बनाना है वो 210 से लेके 315 वोल्ट डीसी और करंट जो बनाना है 0.7 एम्पियर का बनाना है।
या, या फिर इससे थोड़ा सा कम बनाएंगे तो भी सही रहेगा, और या फिर इसके बराबर तक बनाएंगे, इससे ज़्यादा हमें नहीं बनाना है। चलिए अब हम इसका डायग्राम समझ लेते हैं। ये इस तरह का सिंपल सा सर्किट है जो कि घर में टू ट्वेंटी वोल्ट सप्लाई आता है, वो इसका वायर है। फिर इसमें हमें सीरीज में एक capacitor लगाना है जो कि हमेशा अल्टरनेटिंग करंट वाला capacitor लगाना है। डीसी capacitor हमें यहाँ पर नहीं लगाना है। और जितना ज़्यादा माइक्रोफैराड का लगाओगे उतना ज़्यादा ये अच्छे से ग्लो करेगा, लेकिन बहुत ही ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा माइक्रोफैराड का नहीं लगाना है। और ये मेरा rectifier का सर्किट है और इस तरीका से सर्किट यहाँ पे बना चु बना हुआ है। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। ये मेरा rectifier है, rectifier का वीडियो आपको मिल जाएगा इसके डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर आप देख सकते हो। और हमको एसी को सप्लाई इस तरीके से लगाना है और डीसी जो दो वायर आएगा उसके आउटपुट में हमें एक capacitor को लगा देना है। तो यहाँ पे जो हम capacitor लगाए हैं फोर फोर सेवेंटी माइक्रोफैराड का लगा लगाए हैं, जो कि आपको नहीं लगाना है, आपको कम माइक्रोफैराड का लगाना है, नहीं तो आपका एलईडी का एलईडी जो, जो है वो ख़राब हो जाएगा। ये सारा सर्किट डायग्राम आप समझ चुके हैं। और इसको जो capacitor जो यहाँ पर लगाएंगे, पॉजिटिव को पॉजिटिव और निगेटिव को निगेटिव में लगाना है। उसके बाद ये जो एलईडी एलईडी लाइट है उसको भी हमें इसमें कनेक्शन कर देना है। आपको सारा सर्किट समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा capacitor कहाँ पे लगाना है, कितने माइक्रोफैराड का लगाना है, कितना वोल्ट का लगाना है। ये जो दो capacitor है दस माइक्रोफैराड का, ये जो छोटा सा capacitor है टू पॉइंट फाइव माइक्रोफैराड का है और फोर फोर्टी वोल्ट का है, फैन का capacitor है। इसे भी मैं यहाँ पर लगा के दिखाया था। और ये दस माइक्रोफैराड का है और फोर फोर्टी वोल्ट का, इसे भी मैं यहाँ पर लगाया था। और यहाँ पे अभी आप देख ही चुके हैं कि इसमें कितना वोल्ट आता है, किसमें प्रॉपर लाइट ग्लो करता है। और यहाँ पर जो डीसी capacitor है, यहाँ पर मैंने इस capacitor को लगाया था, ये चार सौ सत्तर माइक्रोफैराड का है और फोर फोर्टी वोल्ट का है। तो यहाँ पर जो आपको वोल्ट लगाना है वो थ्री हंड्रेड वोल्ट के ऊपर का लगाना है, मतलब कि थ्री हंड्रेड वोल्ट के आसपास का लगाना है, और या और इससे कम का नहीं लगाना है आपको। और माइक्रोफैराड जो है वो पच्चीस माइक्रोफैराड का लगा सकते हो, फिफ्टी का लगा सकते हो, हंड्रेड माइक्रोफैराड का लगा सकते हो, लेकिन इससे ज़्यादा का आपको नहीं लगाना। यदि ज़्यादा एलईडी उसमें लगा हुआ, ज़्यादा वाट का है तो आप ज़्यादा लगा सकते हो, हंड्रेड हंड्रेड माइक्रोफैराड का लगा सकते हो, लेकिन उससे ज़्यादा आप मत ही लगाना, नहीं तो आपका एलईडी ख़राब हो सकता है। किस तरीका से ख़राब होगा वो मैं आपको लास्ट में बताऊँगा। हमेशा नहीं ख़राब होगा, लेकिन किस तरीका से आप लगाओगे तो आपका ख़राब हो जाएगा। तो ये सारा कनेक्शन करने के बाद आप जो इस आप जो इसका लाइट है उस लाइट का भी आप इसके सर्किट कनेक्शन कर देना। उसके बाद आपको वोल्टेज चेक करना है। वोल्टेज कैसे चेक करना है वो भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। आपको ऐसा नहीं करना है कि आप सर्किट बना लिया और उसका आप वोल्टेज चेक कर रहे हो, पहले उसमें एलईडी लाइट लगा दो, उसके बाद आप उसका वोल्टेज चेक करो, तब उसमें बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आता है। तो अभी मैंने जो जो भी एक्टिविटी किया वो यहाँ पर मैंने लिख के रखा हूँ। चलिए मैं आपको बारी बारी आपको समझाता हूँ। सबसे पहले हम छोटा capacitor लगाए थे यहाँ पे टू पॉइंट फाइव माइक्रोफैराड और चार सौ चालीस वोल्ट, और यहाँ पे हम जो capacitor है डीसी capacitor हम यहाँ पर नहीं लगाए थे सबसे पहले एक्सपेरिमेंट में। तो तभी जो वोल्ट आया था वो नाइन्टी सेवन वोल्ट आया था और करंट जो आया था zero point four zero point zero four ampere आया था, जो कि जितना हमें चाहिए यहाँ पे हमें इतना चाहिए, इससे बहुत ही ज़्यादा कम है। इसी के कारण ये जो ये जो लाइट है वो ब्लिंक भी कर रहा था और अच्छे से लाइट नहीं दे रहा था, क्योंकि हम इस capacitor को नहीं लगाए थे। उसके बाद जब हम डीसी capacitor यहाँ पे लगा दिए तब जो इसका वोल्ट है टू फिफ्टी वोल्ट आ गया और करंट जो है जीरो पॉइंट जीरो फोर आ गया। इसका इसका जो वोल्टेज है वोल्टेज थोड़ा सा बढ़ गया और और ये जो करंट है वो करंट भी थोड़ा सा बढ़ गया इस capacitor को लगाने के बाद। उसके बाद मैंने क्या किया, यहाँ पे ये जो capacitor है अल्टरनेटिंग capacitor, इसे हम मैंने हटा दिया 440 वोल्ट का और 2.5 माइक्रोफैराड का, और यहाँ पे मैंने लगाया 440 वोल्ट वोल्ट और 10 माइक्रोफैराड का capacitor लगाया। तब जो इसका हम वोल्टेज चेक किए थे और ये capacitor भी लगा हुआ था, तब वोल्टेज जो चेक किए 251 वोल्ट आया था और करंट जो आया था 0.171 आया था। तब इसका वोल्टेज भी बढ़ गया और करंट भी बढ़ गया, जिसके कारण ये जो लाइट है वो थोड़ा सा अच्छा से थोड़ा अच्छा सा लाइट देना शुरू कर दिया। उसके बाद लास्ट में जो हम एक्सपेरिमेंट किए उसमें क्या किए, ये दोनों capacitor जो लगा हुआ था ए सी और डी सी, उसके बाद ये जो capacitor है इस capacitor को भी हम इसके पैरेलल में लगा दिए थे। तो पैरेलल में लगाने के बाद इसका जो कैपेसिटी है वो ज़्यादा हो गया था, जिसके कारण इसका वोल्टेज भी बढ़ गया, करंट भी बढ़ गया और इसका जो लाइट है लाइट भी बढ़ गया। यहाँ पे आप देख सकते हो सारा चीज़ लिखा हुआ है, कौन कौन सा capacitor लगा हुआ था, क्या क्या लगा हुआ था, और इसका जो वोल्टेज है वोल्टेज भी इतना बढ़ गया, तो लाइट भी इसका बढ़ गया था। तो आप यहाँ से ये समझ सकते हो, यदि आप, आप ज़्यादा कैपेसिटी का जो capacitor लगा लगाओगे अल्टरनेटिंग करंट का, तो आपका जो लाइट है वो बहुत ही अच्छा से जलेगा। तो आपको ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग में ही आपको हाई हाई कैपेसिटी का हाई माइक्रोफैराड का capacitor लगा दो और आपका एलईडी जो है वो ख़राब हो जाए। तो पहले आप छोटा कैपेसिटी को लगाओ, उसके बाद उसे थोड़ा ज़्यादा कैपेसिटी का लगाओ, या या फिर दो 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 capacitor को पैरेलल में लगाते जाओ लगाते जाओ लगाते जाओ, जिसमें आपका लाइट अच्छे से ग्लो कर रहा है, जिसमें आपको प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है, वहाँ पर आप उसे लगा सकते हो। आपको वोल्टेज कैसे चेक करना है वो अब मैं आपको दिखाता हूँ। आपको सर्किट बना के वोल्टेज को नहीं चेक करना है, वो आपको हमेशा बहुत ही ज़्यादा वोल्टेज दिखाएगा। आपको लाइट लाइट भी लगा देना है, सर्किट का सारा कनेक्शन कर देना है और सारा लाइट लगाने के बाद आपको वोल्टेज चेक करना है, क्योंकि इसमें बहुत सारा डिफरेंस आता है। क्योंकि मैं इस पर बहुत ही सारा एक्सपेरिमेंट कर चुका हूँ और मेरे मेरे पास लगभग चार पाँच जो जो लाइट है वो ख़राब हो चुका है। उसके बाद मैं आपको ये वीडियो बना के दिखा रहा हूँ। यहाँ पे आपको सर्किट में सारा कनेक्शन कर देना है, capacitor भी लगा देना है, ये जो प्लेट है लाइट का प्लेट भी लगा देना है। उसके बाद आपको वोल्टेज चेक करना है और कैसे वोल्टेज चेक करना है अभी मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे जो आप सबसे पहले सप्लाई दोगे वोल्टेज का 220 वोल्ट, वो आपको पहले सप्लाई नहीं देना है। सप्लाई देने से पहले आपको सारा कनेक्शन कर देना है, बल्ब भी लगा देना है, capacitor भी लगा देना है। उसके बाद आपको वोल्टेज चेक करना है। यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हम जो capacitor लगाए हैं, यहाँ पे हम ज़्यादा कैपेसिटी का लगा दिए हैं, वो आपको नहीं लगाना है। और ये जो आप capacitor देख रहे हो ये 300 वोल्ट का और 100 माइक्रोफैराड का है। इस टाइप का capacitor आप यहाँ पे लगा सकते हो। तो यहाँ पे हम दो पॉइंट लिखे हैं। सबसे पहले वोल्टेज चेक, वोल्टेज चेक कैसे करना है हमें, यहाँ पे हमें पावर सप्लाई नहीं देना है 220 वोल्ट का, और सारा कनेक्शन करने के बाद यहाँ पे हमें वोल्टेज चेक करना है इस पॉइंट पर और इस पॉइंट पे, जहाँ पे मेरा capacitor लगा हुआ रहता है। उसके बाद सारा कनेक्शन करने के बाद सबसे पहले इसमें हम 220 वोल्ट का सप्लाई देंगे, उसके बाद हमें वोल्टेज चेक करना है। यदि आप उसके बाद यहाँ पे हम वोल्टेज और करंट दोनों को चेक करना है। ये आप आप क्या करोगे, यदि पहले वोल्टेज सप्लाई दे दोगे 220 वोल्ट का, उसके बाद लाइट यदि लगाओगे तो क्या होगा, यदि हाई माइक्रोफैराड या capacitor रहेगा तो वो बहुत ही ज़्यादा चार्ज हो जाएगा, और चार्ज होने के बाद अचानक से जो हाई वोल्टेज और करंट जाएगा आपके एलईडी लाइट में, आपका एलईडी लाइट ख़राब हो जाएगा। इसीलिए आप सारा कनेक्शन कर दो, उसके बाद ही आप ये इसमें वोल्टेज का सप्लाई दो।
एक्चुअली में क्या होता है,
इसमें जब आप कम माइक्रोफैराड का capacitor लगाते हो डीसी में कम माइक्रोफैराड का, तब आप इसमें पावर सप्लाई दे के बाद में भी एलईडी लाइट लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप ज़्यादा माइक्रोफैराड का capacitor लगाते हो, उसके बाद यदि आप पहले सप्लाई दे दिए तो वो क्या होता है, capacitor फुल चार्ज हो जाता है। उसके बाद जब अचानक से जब एलईडी लाइट लगाओगे तो वो हाई एम्पियर और हाई वोल्टेज के कारण आपका एलईडी लाइट जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो इसीलिए आपको पहले पूरा लाइट लगा देना है, सर्किट कनेक्शन कर देना है, उसके बाद ही आपको वोल्टेज का सप्लाई देना है। और लास्ट में आपको यही बताऊंगा और बोलूँगा कि यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है, वीडियो कुछ आपको सीखने को मिलता है, तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि इस टाइप का इस टाइप का टेक्निकल नॉलेज आपको मिलता रहेगा। और इस ड्राइवर पे आपको एक दो और वीडियो मिलेगा जिससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और आप किसी भी तरह के किसी भी लाइट का ड्राइवर बना सकते हो बहुत ही आसानी से, बहुत ही ईजिली। और यदि आप वीडियो पूरा देखते हो तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। धन्यवाद।